हेल्दी लीवर अभियान के तहत उच्छे जोखिम वाले समहों की हेपेटाइटीस की जांश शुकरवार को शिविर लगा कर की गई चुके सेम स्वास्त्विभाग द्वारा जुलाई महा के प्रतम सबता से हेल्दी लीवर अभियान की शुरुवात की गई है शुकरवार को बीकाने Network for People's Living with HIV संस्तान बार्मेर और MR मुरार का फांडेशन बार्मेर द्वारा FCI गुदाम एवन BNP प्लस कारेले में उच्छ जोखिम वाले समों की हेपेटाइटीस सिफलिस और HIV की जांच कैंप लगा कर की गई कैंप में हेपेटाइटीस के लक्षन और उपचार के बारे में भी जानकारी देने के साथ ही चोहांतर व्यक्तियों की जांच की गई हेल्दी लीवर अभियान के तहर शुकरवार कुछ जोखिम वाले समों की हेपेटाइटीस की जांच की गई अभियान के तहर विभी ने जाग रुकता गतिविदियां आयुजित की जा रही है वहीं अभियान को प्रभावी और सफल बनाने के लिए CMH और बावुलाल विश्नोई की निर्देशन में डिप्ती CMH और डॉक्टर पी सी दीपन की अध्यक्षता में बीकाने नेटवर्क फॉर पिपुलस लिविंग विद एचाईवी संस्तान बार्मेर एवं एमार मुरार काओ फाउंडेशन बार्मेर द्वारा एफसी आई गोदाम एवं BNP प्लस कारेले में उच्छे जोखिम वाले समू की हैपेटाइटी सिफलिस और HIV की जाँच कैम लगा कर की गई डॉक्टर दीपन ने बताया कि वाइरल हैपेटाइटी से कैसी बीमारी है जो वाइरस के कारण लीवर को प्रभावित करती है ये वाइरस खून के माध्यम से लीवर में प्रवेश करता है और फिर लीवर फेलियर समेथ कई गंभीर बीमारीों को जन देता है यदि इसका इलाज समय पर ना किया जाए तो ये मौत का कारण भी बन सकता है जिलाशा समन्वक राकेश भाटी ने बताया कि वाइरल हैपेटाइटिस पांच प्रकार का होता है A, B, C, D और E वाइरल हैपेटाइटिस से बच्छाव के लिए आवशक है कि शुद्ध पानी और भोजन का सेवन करें BNP प्लस कारेकरम प्रबंदक संजे भाटी ने बताया कि चिकेश सविभाग के निरदेशन में संस्ता द्वारा उच्च जोखिम वाले समू की कारेले में कैम्प लगा कर 54 व्यक्तियों की हेपेटाइटिस की जाँच की गई और आगामी समय में कच्ची बस्ती में कैम्प कायुजन कर हेपेटाइटीस की जाँच की जाएगी परियोजना प्रबंदक प्रताप नहरा ने हेपेटाइटीस के लक्षन और उप्चार के बारे में जानकारी देकर 74 व्यक्तियों की जाँच की फर्याएटी करेंट सिखाद रास्तान सर्गार कि निरु इडूवी रास्तान की जाँच करेंद कायुजन किया जा आज जिसके तरहत हम यहां पर भीकारे नेटवर्क फॉर लिबिन विध हुछ आएवी दिकनेंट नेटवर्क पर प्यूकुल्स निविंग इचाइवी संस्ताम बारबेंग के जो एंजो है उनके साथ में मिलके यहां पे एक हिपेटाइटिस का स्टेलिंग केम्प और टेस्टिंग केम्प लगाया है जिसके तथ लोगों की जांच की जा सेके ताकि मालूम पड़ रहे हैं ताकि आम जनिग के अंदर ये मालूम बड़े के वास्ताम में जो है कम्यूटि के अंदर कितने वेक्टियों के हिपेटाइटीस रहे किते लोगों के हैचाइवी और स्टेलिस के